ॐ आकृष्णे निरजसः वर्तमानो निवेश्यन्नम् अमृतम मृतम च हिरण्येन सविता रथेना देवो याति भुवनानि पश्यनः। ॐ ह्रां ह्रीं ह्रौं सगर्णी सूर्याय नमः। मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel doctor H S Rawat, Facebook page doctor H S Rawat में। मैं हूं आचार्य एच एस रावत। आज सुबह ग्यारह बज के सोलह मिनट पर सोलह जुलाई को सूर्य की संक्रांति हो गई है। सूर्य ने राशि परिवर्तन कर लिया है, कर्क राशि में प्रवेश कर लिया है। कर्क राशि में प्रवेश करते ही यहां पर षड़ाष्टक योग बन गया है। शनि और सूर्य का षड़ाष्टक योग बना है, शुभ कर्तरी और पाप कर्तरी योग भी बना है। लेकिन मैं आज आपको षड़ाष्टक योग की जानकारी दूंगा। षड़ाष्टक होता क्या है और साथ में षड़ाष्टक के दुष्परिणाम होते क्या हैं। इससे पहले मैं इसके ऊपर एक वीडियो बना चुका था, लेकिन उसमें पांच प्रकार के राजयोग मैंने बताए थे। उन राजयोगों की मैंने जानकारी दी कि केंद्र त्रिकोण राजयोग, त्रयग्रही योग, शुभ कर्तरी योग, ये सब मैंने आपको बताया था। लेकिन आज का एपिसोड स्पेशल है और स्पेशल एपिसोड है षड़ाष्टक का। Kundli मिलान के अंदर षड़ाष्टक की बहुत वैल्यू होती है। अगर वर और कन्या का षड़ाष्टक योग बन जाए, पिता पुत्र का षड़ाष्टक योग बन जाए, भाई भाई का षड़ाष्टक योग बन जाए, नौकर और मालिक का षड़ाष्टक योग बन जाए, ड्राइवर मालिक का षड़ाष्टक योग बन जाए, कोई स्टाफ रखते हो उसके साथ षड़ाष्टक योग बन जाए, तो ये बड़ा खतरनाक होता है। और आज इसी को लेकर के मैं पूरी जानकारी आपको देने वाला हूं। लोग ज्योतिष पे यकीन नहीं करते, बोलते हैं ये तो बेवकूफ़ बनाते हैं, ये तो बोलते हैं ज्योतिषी ठगते हैं। मैं मानता हूं कुछ ठगते हैं, हर जगह हर डिपार्टमेंट में ठग बैठे हुए हैं। ऐसा नहीं है कि दूध का धुला तो कोई नहीं है। मैं आज न्यूज़ पढ़ रहा था, सबसे बड़ा करप्ट देश रशिया भी है और बहुत बड़े बड़े कंट्री ब्राज़ील भी बहुत बड़ा करप्ट है। हिंदुस्तान का नंबर तो काफ़ी कम पे आता है। इसलिए किसी को चीट करना, ठगना ज्योतिष के नाम पर, भगवान के नाम पे अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी चने के साथ गुनाह तो पिसता ही है। मित्रों, मैं इस षड़ाष्टक योग की जानकारी दूं उससे पहले आपको बता दूं, एक अगस्त से हमारी प्रश्न ज्योतिष की क्लास शुरू हो रही है। आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं एडमिशन के लिए। ये मैं स्वयं आपको पढ़ाऊंगा। हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज को आप फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइए।
षड़ाष्टक योग का मतलब होता है मेरी राशि से मेरी पत्नी की राशि मृत्यु स्थान में आ जाए और मेरी पत्नी से या मेरी राशि मृत्यु स्थान में आ जाए तो किसी की मृत्यु संभव होती है, या रोग स्थान में आ जाए तो आजीवन रोग रहता है। इसका वैज्ञानिक आधार है। एक वैज्ञानिक आधार होता है, जब हम एक साथ रहते हैं तो हमारी ऑरा मैच नहीं करती है। ऑरा मैच न करने के कारण हम कंफ्यूज होते हैं, क्रोध में आते हैं, गुस्से में आते हैं और हमारे डिसीजंस पावर सही नहीं होती है। जैसे दो टावरों के सिग्नल्स आपस में मिल जाएं तो टेलीफोन सुनाई नहीं देते, किसी की आवाज़ किसी को, किसी की आवाज़ किसी को, झल्लाहट हो जाती है। ऐसे ही जो षड़ाष्टक योग होता है ना, मान लो मालिक का ड्राइवर का षड़ाष्टक योग आ गया तो किसी एक की मृत्यु जरूर होगी। आप नोट कर लेना, सर्वे कर लेना, क्योंकि वो जो मालिक है उसका जो ड्राइवर है वो उसके लिए मृत्यु का कारक बनता है, क्योंकि उन दोनों का समन्वय बैठता नहीं है। ऐसे कितनी बार हम बोलते हैं पिता पुत्र को एक साथ नहीं चलना चाहिए, पिता पुत्र को एक साथ नहीं रहना चाहिए, ऐसे बोलते हैं कई बार। और हम बोलते हैं कि ये व्यक्ति आप जिसको रख रहे हो ये आपके लिए लकी नहीं है, बैड लक है। तो ये षड़ाष्टक योग होता है और <clears throat> इसी षड़ाष्टक योग की जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। ये पांच राशियों पे बनेगा और इन पांच राशियों पर इस षड़ाष्टक योग का प्रभाव क्या रहेगा वो सुनिए। सबसे पहली जो राशि है वो है मिथुन। मिथुन राशि का जो षड़ाष्टक योग है वो दो मारक स्थानों से बनता है। मिथुन राशि में तीसरे भाव का स्वामी सूर्य है और वो दूसरे भाव मारक स्थान पर बैठा हुआ है और अष्टम भाव का स्वामी शनि है। शनि से सूर्य छठे है और सूर्य से शनि अष्टम है। तो ये षड़ाष्टक योग बड़ा खतरनाक है। इसमें केंद्र में कोई शुभ ग्रह भी नहीं है। तो मिथुन राशि वालों को बड़ा संभल के रहना पड़ेगा। अगर आपकी सूर्य की दशा चल रही है, अगर आपकी शनि की दशा चल रही है, तो ये षड़ाष्टक योग बहुत ही खतरनाक है, बहुत डेंजर है। यहां पर आपको शनि और सूर्य के मंत्रों का जाप करना चाहिए और साथ में राहु केतु के मंत्रों का जाप भी करना चाहिए, क्योंकि केंद्र आपका खाली आ रहा है। मंगलिक योग भी यहां पर बना हुआ है, पाप कर्तरी योग भी बना हुआ है। तो ये षड़ाष्टक योग आपके लिए बहुत अच्छा नहीं है। कर्क राशि वालों का षड़ाष्टक योग दूसरे भाव, ये दूसरा भाव मारक होता है, मार्केश होता है। दूसरे भाव का स्वामी सूर्य अपनी राशि से बारहवें भाव में बैठा हुआ है। शनि मृत्यु स्थान में बैठा है मार्केश होकर के। ये भी दोनों मार्केश हैं।
लगन में बैठा हुआ सूर्य आपकी राशि में बैठा हुआ सूर्य, मृत्यु स्थान में शनि, एक दूसरे के छठे और अष्टम में। तो कर्क राशि वालों को भी बहुत सावधानी बरतने की आवश्यकता है। इकतीस दिन का ये फलादेश है। इकतीस दिन तक आप बहुत सावधानी बरतें, सूर्य को जल चढ़ाते रहें, शनि के मंत्रों का जाप करते रहें। अगली राशि हमारे पास में सिंह। सिंह राशि का स्वामी सूर्य स्वयं अपनी राशि से बारहवें स्थान पर है। एक्सीडेंटल रोग, चोट, ऋण और मार्केश शनि, इन दोनों का बारहवें भाव और सप्तम भाव के साथ में षड़ाष्टक योग बना हुआ है। ये योग बहुत अच्छा नहीं है। तो मिथुन राशि, कर्क राशि और सिंह राशि, इनके लिए ये षड़ाष्टक योग बिल्कुल भी अच्छे नहीं है। इनको सूर्य शनि की पूजा करते रहनी चाहिए। अगली राशि है कन्या। ये षड़ाष्टक योग बड़ा खतरनाक है। यह आपके धन के लिए भी खतरनाक है, रोग, चोट, ऋण, कर्ज के लिए भी खतरनाक है, क्योंकि शनि छठे भाव में बैठा हुआ है और छठे भाव से छठे सूर्य बैठा हुआ है। भावत्त भाव कारकम, यानी यहां पर इनको अगर मैं देखूं तो ये दोनों एक दूसरे के षड़ाष्टक हैं। तो ये जो चार राशि मैंने बताई है ना, इन चार राशियों को बहुत ही सावधानी बरतने की आवश्यकता है। अगली राशि है हमारे पास में पांचवी, वो राशि है धनु। धनु राशि के अंदर सूर्य मृत्यु स्थान में है और सूर्य से अष्टम, सूर्य से मृत्यु स्थान में शनि बैठा हुआ है। ये धनु राशि का भी षड़ाष्टक योग बड़ा खराब है। यहां पर भी आपकी आयु के लिए खतरा बनता है, चोट, रोग, एक्सीडेंट हो सकते हैं, भाई बहनों को तकलीफ हो सकती है, पिता को तकलीफ हो सकती है, तो यहाँ पे भी ध्यान रखने की आवश्यकता है। मिथुन राशि, कर्क राशि और सिंह राशि, कन्या राशि और धनु राशि, ये पांच राशि षड़ाष्टक योग में आ गई हैं। तो यहां पर ध्यान रखें, पिता पुत्र को एक साथ नहीं चलना है, क्योंकि ये पिता पुत्र हैं, दोनों प्लेनेट एक दूसरे के आ, कहीं ना कहीं षड़ाष्टक बना करके बैठे हैं। और ऐसी स्थिति के अंदर सूर्य की पूजा, सूर्य को जल चढ़ाना और शनि की पूजा, शनि के मंत्रों का जाप करना, ये बहुत जरूरी होता है। इसको आप करते रहिएगा। शनिवार को तेल का दान करते रहिएगा। ये इकतीस दिन का फलादेश है, अगले सत्रह अगस्त तक का, सत्रह अगस्त तक का। तो यहाँ पर सावधानी आपको बरतने की आवश्यकता है। मित्रों, इसी प्रकार की और सटीक जानकारी लेकर के मैं आता रहूँगा। सावधानी बरतें, ज्योतिष एक विज्ञान है, ये बहुत पवित्र विज्ञान है। मैं अब आपसे हाथ लेता हूँ, नमस्कार। और मैं आपको अपना पता देता हूँ, आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। Vastu विजिट के लिए संपर्क कर सकते हैं, Kundli मिलान के लिए संपर्क कर सकते हैं, नक्शा बनवाने के लिए संपर्क कर सकते हैं। अब आप ये मेरा एड्रेस नोट कर सकते हैं।
हमारा Delhi का पता है Maharsihi Parashar Jyotish Vidhyalaya, C nine Mahindra Park, Pankha Road, near Janakpuri C one bus stand, New Delhi five nine. हमारा Delhi का नंबर है nine eight triple one double four one five six, nine two one double two nine six zero nine zero. हमारा मुंबई का नंबर है nine eight two zero double one double four two nine. हमारा नोएडा का नंबर है double nine double nine eight nine six zero nine zero. हमारी ईमेल आईडी है I N at the rate astro hub world dot com. हमारी वेबसाइट है W W dot doctor H S Rawat dot com. Appointment लेने के लिए संपर्क करें nine eight triple one double four one five six. धन्यवाद।